Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, doctor Baba Saheb Ambedkar open university के चैतन्य स्टूडियो से इस आभासी कक्षा में मैं प्राध्यापिका पारुल परमार आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम टीवाईबीए के प्रश्न पत्र छः की इकाई उनतीस निबंध एवं अन्य गद्य विधाएँ के बारे में बात करेंगे। इकाई 28 में हमने हिंदी नाट्य साहित्य के बारे में जाना। अब हम गद्य की अन्य विधाएँ जैसे निबंध, संस्मरण, रेखाचित्र, जीवनी, आत्मकथा आदि के बारे में क्रमशः जानेंगे। जिसमें सबसे पहले बात करें निबंध की तो हिंदी निबंध तथा गद्य विधाएँ की अन्य विधाएँ जैसे संस्मरण, रेखाचित्र, जीवनी, आत्मकथा, यात्रा साहित्य और रिपोर्ताज, ये सभी साहित्य की नई विधाएँ हैं और पत्र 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 पत्रिकाओं के बढ़ते प्रसार ने इन्हें लोकप्रिय बनाया है। इनकी शुरुआत 19वीं सदी के उत्तरार्ध से मानी जाती है। विचारों की अभिव्यक्ति के लिए निबंध विधा बड़ी कारगर थी। अतः भारतेंदु हरिश्चंद्र और उनके समकालीन लेखकों ने अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए निबंध का सहारा लिया। भारतेंदु युग के बाद महावीर प्रसाद द्विवेदी युग में सरस्वती पत्रिका के माध्यम से निबंधों का विकास हुआ, किंतु शुक्ल युग में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निबंधों को प्रौढ़ रूप प्रदान किया। निबंधों में गहन वैचारिकता और विश्लेषण के तत्वों का समावेश हुआ। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने एक नई शैली विकसित की जो ललित निबंध के नाम से जानी जाती है। अतः अब हम जानते हैं कि हिंदी निबंध का विकास कैसे हुआ। तो साहित्य रूप की दृष्टि से हिंदी में निबंध का जन्म और विकास आधुनिक युग की देन है। साहित्य के अनेक रूपों के साथ निबंध का रूप आविर्भाव अनेक कारणों से हुआ, जैसे राष्ट्रीय जागरण, देश प्रेम, व्यक्ति स्वातंत्र, अंतर्राष्ट्रीयता, वैज्ञानिक वैज्ञानिक मशीनों का प्रयोग, औद्योगिक क्रांति, आवश्यकताओं की वृद्धि, गद्य का प्रचलन, मुद्रण कला का प्रचार, पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन और अंग्रेजी साहित्य का संपर्क आदि को माना जा सकता है। इन सब कारणों से निबंध रचना को विशेष प्रोत्साहन मिला, क्योंकि इस विधा के माध्यम से लेखक अपनी बात पाठकों तक सीधे पहुंचा सकता था। हिंदी निबंध की शुरुआत 19वीं सदी के उत्तरार्ध से मानी जाती है। निबंध एक निबंध की एक आरंभिक परंपरा में भारतेंदु युग के लेखकों का विशेष महत्व है, क्योंकि उन्होंने विषय, शैली और भाषा तीनों स्तरों पर निबंधों में नए प्रयोग किए। किंतु निबंधों का प्रौढ़ रूप द्विवेदी युग में ही प्राप्त हुआ। इस दौर में जहां एक ओर भाषा का मानक रूप निर्मित हुआ, वहीं दूसरी ओर चिंतन में प्रौढ़ता और शैली में परिष्कार भी हुआ। हिंदी निबंध के विकास में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का केंद्रीय महत्व रहा है। उन्होंने विचार, शैली और भाषा तीनों स्तरों पर हिंदी निबंध को उच्च स्तरीय स्वरूप प्रदान किया। जिस प्रकार हिंदी नाटक और कविता के क्षेत्र में जयशंकर प्रसाद का विशेष महत्व रहा है, उसी प्रकार हिंदी निबंध के क्षेत्र में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का विशेष महत्व है। इसलिए हिंदी निबंध के विकास के केंद्र में आचार्य शुक्ल रामचंद्र शुक्ल को मानते हुए हम उसे तीन युग में बांट सकते हैं। पहला शुक्ल पूर्व युग, जो सन 1850 से 1920 तक का है। दूसरा शुक्ल युग, जो सन 1920 से 1940 का है। और तीसरा शुक्लोत्तर युग, जो सन 1940 से आज तक का है। इन युगों के बारे में क्रमशः बात करते हुए सबसे पहले शुक्ल पूर्व युग सन 1850 से 1920 हिंदी नाटक की ही भांति हिंदी निबंध लेखन की शुरुआत भारतेंदु युग से हुई। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में कवि वचन सुधा का प्रकाशन आरंभ किया। इसके प्रकाशन ने हिंदी में साहित्यिक लेखन को विशेष रूप से प्रोत्साहित किया। बाद में स्वयं भारतेंदु ने हरिश्चंद्र चंद्रिका और बालाबोधिनी पत्रिका की भी शुरुआत की। भारतेंदु युग के ही कई अन्य लेखकों ने भी कई पत्र पत्रिकाएं शुरू की। इनमें प्रताप नारायण मिश्र द्वारा प्रकाशित ब्राह्मण, बालकृष्ण भट्ट का हिंदी प्रदीप, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन का आनंद कादम्बिनी, श्रीनिवास दास का सदादर्श आदि प्रमुख है। इस युग में लिखे गए निबंध प्रायः इन्हीं पत्रिका पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होते थे। वैसे हिंदी निबंध में निबंध लेखन की शुरुआत कब हुई और पहला निबंध कब लिखा गया और किसने लिखा, ये बहुत स्पष्ट नहीं है। आमतौर पर माना जाता है कि बालकृष्ण भट्ट हिंदी निबंध के जनक है। शुक्ल पूर्व युग को हम दो भाग में बांट सकते हैं, पहला भारतेंदु युग और दूसरा द्विवेदी युग। हम सबसे पहले भारतेंदु युग में लिखे गए निबंध और उनके निबंधकारों के बारे में जाने जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले भारतेंदु युग, जिसका समय सन 1875 से 1900 तक का माना जाता है।
भारतेंदु युग के निबंधों की मूल प्रेरणा अपने समाज के नैतिक और राजनैतिक जीवन स्तरों को ऊंचा उठाने की भावना है। इसलिए इस युग के निबंधकारों ने समाज सुधार, राष्ट्र प्रेम, देशभक्ति, अतीत गौरव का प्रेम, विदेशी शासन के प्रति आक्रोश आदि को अपने निबंधों का विषय बनाया है। यद्यपि उस समय विदेशी शासन के विरुद्ध जन आंदोलन शुरू नहीं हुए थे, इसलिए लेखकों ने अंग्रेजी शासन के प्रति भक्ति भावना भी दिखलाई है, लेकिन राष्ट्र के विकास की चिंता और उसके प्रति प्रेम भी बराबर व्यक्त हुआ है। भारतेंदु युग के निबंधकारों ने इन विषयों के अतिरिक्त ऐसे विषयों पर भी निबंध लिखे जिनमें उनकी जिंदा दिली और विनोद वृत्ति झलकती है, जैसे आँख, नाक, कान आदि विषयों पर निबंध लिखे गए। भारतेंदु युग के लेखकों की मूल प्रवृत्ति मनोविनोद की थी, इसलिए वे गंभीर से गंभीर विनोद को हास्य और व्यंग्यपूर्ण शैली में सजीव बनाकर प्रस्तुत करते थे। उनके निबंधों में गंभीर विवेचन का प्रायः अभाव मिलता है, लेकिन वे रससिक्त चुटकी और चिकोटी से भरे हुए थे। व्यक्तित्व का सहज समावेश होने के कारण इस दौर के निबंधों की प्रमुख विशेषता आत्मनिष्ठता है। भारतेंदु युग में हिंदी भाषा का कोई मानक रूप नहीं बना था। व्याकरण की दृष्टि से वह निर्दोष नहीं कही जा सकती, लेकिन बात को प्रभावशाली ढंग से कहना वे जानते थे। विशेषकर भाषा के माध्यम से व्यंग्य और विनोद की सृष्टि करने में वे माहिर थे। मुहावरों, लोकोक्तियों के प्रयोग से इस युग के निबंधों की भाषा प्राणवान बन गई है। उनके पास व्यापक व्यापक शब्द भंडार है। तत्सम तद्भव शब्दों के साथ अरबी, फारसी, उर्दू शब्दों की बहुतायत है। कुछ निबंध तो पूर्णतः उर्दू उर्दू शैली में लिखे गए हैं। प्रायः उनकी शैली निष्कर्ष निकला निकालकर शिक्षणपूर्ण निर्देश और उपदेश देने की ही है। इस युग के प्रमुख निबंधकारों में भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमधन, लाला श्रीनिवास दास, अंबिकादत्त व्यास, बाल मुकुंद गुप्त, केशवराम भट्ट आदि को हम देख सकते हैं। उसके बाद देखें तो राधाचरण गोस्वामी। सबसे पहले बात करें भारतेंदु हरिश्चंद्र की, तो साहित्य में युग प्रवर्तक माने गए हैं। उन्होंने इतिहास, पुरातत्व, धर्म, समाज सुधार, जीवनी, यात्रा वर्णन, भाषा आदि विषयों पर व्यंग्यात्मक शैली में निबंध लिखे। विषयों की विविधता उनके विस्तृत अध्ययन और जीवन के व्यापक अनुभव का परिणाम था।
उनके निबंधों में जहाँ इतिहास, धर्म, संस्कृति और साहित्य की गहरी जानकारी का परिचय मिलता है, वहीं देश प्रेम, समाज सुधार की चिंता और गौरवशाली अतीत के प्रति निष्ठा का भाव भी प्रकट होता है। भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है, लेवी प्राण लेवी और जातीय संगीत में राष्ट्र के प्रति उनकी गहरी निष्ठा व्यक्त हुई है। तो स्वर्ग में विचार सभा का अधिवेशन, पांचवें पैगंबर, कानून ताजीरात सोहर, ज्ञात विवेकिनी सभा, अंग्रेज स्तोत्र, कड़क कक्कड़ स्तोत्र जैसे निबंधों में उनकी राजनीतिक चेतना के साथ ही व्यंग्य विनोद की क्षमता का पता लगता है। भारतेंदु के निबंधों की भाषा में उर्दू, संस्कृत और बोलचाल की हिंदी के शब्दों का प्रयोग हुआ है। एक बात जो ध्यान देने की है वह यह कि भाषा के प्रति भारतेंदु का दृष्टिकोण यथार्थवादी था। इस तथ्य का पता हमें उनके निबंधों से चलता है। अब बात करें बालकृष्ण भट्ट की, तो वो भारतेंदु युग के प्रमुख निबंधकार है। उन्होंने लगभग एक हजार निबंध लिखे हैं। बालकृष्ण भट्ट ने बत्तीस वर्षों तक हिंदी प्रदीप निकाला। उन्होंने समाज, साहित्य, धर्म, संस्कृति, रीति, प्रथा, भाव, कल्पना सभी क्षेत्रों से विषयों का चयन किया है। भट्ट जी के निबंधों में हास्य विनोद के साथ कल्पना, भावना और वैचारिकता भी पाई जाती है। उनकी भाषा प्रायः बोलचाल के समीप है। उनमें हिंदी की अतिरिक्त उर्दू, अंग्रेजी, संस्कृत के शब्दों का काफी प्रयोग हुआ है, जिससे भाषा कहीं कहीं बोझिल हो गई है। उन्होंने वारुच चरित्र, मार जनसमूह के हृदय के विकास के चरित्र पालन, प्रतिभा, आत्मनिर्भरता जैसे विचारात्मक निबंध, आंसू, मुग्ध, माधुरी, पुरुष अहेरी की स्त्रियां अहेर है, प्रेम के बाग का सैलानी आदि भावात्मक निबंध तथा संसार, महानाट्यशाला, चंद्रोदय, शंकराचार्य और नानक जैसे वर्णनात्मक निबंध भी लिखे हैं। आँख, कान, नाक, बातचीत जैसे सामान्य विषयों तथा इंग्लिश पढ़े सो बाबू होई, दंभाख्यान, अखिल अजीरन रोग जैसे व्यंग्य विनोद परक निबंध लिखे। उनके सामाजिक समस्याओं पर लिखे गए निबंध हैं जैसे बाल विवाह, स्त्रियां और उनकी शिक्षा, महिला स्वातंत्र आदि। उसके बाद करें हम प्रताप नारायण मिश्र की, तो उन इनका हिंदी निबंध के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। उनमें तीखे व्यंग्य और विनोद की वृत्ति थी। उनका उल्लेख स्वयं रामचंद्र शुक्ल ने अपने इतिहास ग्रंथ में किया है। इनकी भाषा में व्यंग्यपूर्ण वक्रता की मात्रा अधिक है। इसके लिए वे लोकोक्तियों और मुहावरों का भी प्रयोग करते हैं। मिश्र जी ने जहाँ एक और भौं, बुढ़ापा, होली, धोखा, मरे को मारे, सामदार जैसे विनोद और सूझपूर्ण निबंध लिखे हैं, वहाँ दूसरी ओर शिव मूर्ति, काल, स्वार्थ, विश्वास, नास्तिक जैसे गंभीर विषयों पर भी लेखनी चलाई है। प्रताप नारायण मिश्र के बाद हम देखें तो बाल मुकुंद गुप्त तो भारतेंदु युग के प्रतिभावान निबंधकार है। इन्होंने द्विवेदी युग में भी महत्वपूर्ण लेखन किया है। गुप्त जी ने बंगवासी और भारत मित्र पत्रिकाओं का संपादन किया है। इन पत्रिकाओं के माध्यम से ही उनके निबंध प्रकाशित हुए। उनके निबंधों में गहन चिंतन, तीखा व्यंग्य और मीठी हँसी का समावेश मिलता है। शिव शंभु के चिट्ठे के आठों चिट्ठे उनकी देशभक्ति की भावना के द्योतक तो है ही, व्यंग्य और गहरी विचारशीलता के भी परिचायक है। इनके निबंधों का संग्रह गुप्त निबंधावली नाम से प्रकाशित हुआ है। अब बात करें शुक्ल पूर्व युग में भारतेंदु युग के बाद आता है द्विवेदी युग। उसके बारे में अब बात करें तो द्विवेदी युग जिसका समय 1900 से 1920 तक का माना है। हिंदी निबंध का द्वितीय उत्थान द्विवेदी युग है। नागरी प्रचारणी पत्रिका तथा सरस्वती के प्रकाशन से ही उनका द्वितीय उत्थान प्रारंभ होता है। इस युग में राष्ट्रीय चेतना और अधिक परिपक्व हो चुकी थी। इस युग राष्ट्रीय जागृति, विश्व प्रेम, सामाजिक एकता, अतीत गौरव, सांस्कृतिक नवजागरण तथा भाषा के परिष्कार का युग है। अतः इस युग में निबंधों में विषयों की विविधता, विचारों की गंभीरता और भाषा की शुद्धता और व्याकरण सम्मतता मिलती है। उधर राष्ट्रीय परिस्थितियों ने संपूर्ण युग को गंभीरता, उत्तरदायित्व तथा स्वदेशीयता में ऐसा बोझिल बना दिया कि व्यंग्य, विनोद, हास्य परिहास, राग रस आदि की मात्रा कम होती गई। इस युग के निबंध पत्र पत्रिकाओं में अधिक प्रकाशित हुए। इनमें नागरी प्रचारणी पत्रिका, सरस्वती, समालोचक, इंदु, मर्यादा, प्रभा आदि पत्रिकाएँ प्रमुख हैं। इस युग के निबंधकारों में बाल मुकुंद गुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी, श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल, रसदार, सरदार पूरण सिंह, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, माधव प्रसाद मिश्र आदि प्रमुख हैं। तो सबसे पहले बात करें हम महावीर प्रसाद द्विवेदी की। महावीर प्रसाद द्विवेदी न मूलतः विचारात्मक निबंध लिखे, लेकिन उनमें तात्विक विश्लेषण और सूक्ष्म चिंतन का अभाव है। द्विवेदी जी को इस बात की चिंता सबसे अधिक थी कि हिंदी पाठक की ज्ञान पिपासा को कैसे तृप्त किया जाए।
ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में उपलब्ध नई और उपयोगी जानकारी उस तक कैसे पहुंचाई जाए और सबसे बढ़कर उसमें हिंदी माध्यम से सोचने की क्षमता का विकास की कैसे किया जाए। इसके लिए उन्होंने कहानी, निवेदन, उपदेश, संदेश, निर्देश, प्रमाण, उदाहरण, तथ्य का उल्लेख आदि बहुविध उपयोगी एवं रोचक पद्धतियों से निबंध का प्रारंभ, विकास और समापन करते हुए पाठकों को नूतन सामग्री दी। 1903 में सरस्वती के संपादन का कार्यभार संभाला और 1920 तक इस कार्य में लगे रहे। द्विवेदी जी ने सरस्वती के माध्यम से हिंदी भाषा और साहित्य को प्रौढ़ता और नवीनता प्रदान की। उन्होंने अनेक प्रकार के उपयोगी ज्ञान विषयक, ऐतिहासिक, पुरातत्व तथा समीक्षा संबंधी निबंध लिखे। उन्होंने गद्य की अनेक शैलियों का प्रवर्तन तथा भाषा का संस्कार किया। अंग्रेजी के बेकन के निबंधों का अनुवाद भी बेकन विचार रत्नावली के नाम से प्रस्तुत किया, जिससे हिंदी के अन्य अनेक लेखकों को निबंध लिखने की प्रेरणा मिली। महावीर प्रसाद द्विवेदी के समीक्षात्मक निबंधों में कवि और कविता, साहित्य की महत्ता, वर्णनात्मक निबंधों में एक एक योगी की साहित्यिक समाधि और अद्भुत इंद्रजाल आदि प्रमुख निबंध है। युगव्यापी नीरसता से अलग हटकर उन्होंने कुछ ऐसे निबंध भी लिखे जिनमें विचारों के ऊपर लालित्य का रंग चढ़ गया। साधारण विषय को भी गंभीर स्तर तक उठाने और गूढ़ अर्थों के उद्घाटन का प्रयत्न किया गया। महावीर प्रसाद द्विवेदी के बाद पंडित माधव प्रसाद मिश्र द्विवेदी युग के प्रभावशाली लेखक थे। उन्होंने सुदर्शन का संपादन किया था। भारत की प्राचीन संस्कृति, धर्म, दर्शन आदि साहित्य के प्रति उनकी गहरी आस्था थी। राष्ट्र के उत्थान और जनसाधारण के आर्थिक तथा नैतिक विकास की हार्दिक लालसा उनके मन में थी। इस दृष्टि से श्री पंचमी शीर्षक निबंध उल्लेखनीय है। मिश्र जी की भाषा संस्कृत निष्ठ है, लेकिन उनकी भाषा में प्रचलित मुहावरों और बोलचाल के शब्दों से व्यंजना शक्ति भी दिखाई देती है। मिश्र जी की शैली ओज और प्रवाह से पूर्ण है। उनमें सर्वत्र भाषण का सा आरोह और अवरोह दिखाई पड़ता है। विवेचन के प्रसंगों में भी राग तत्व की प्रधानता है। मिश्र जी ने कुछ ऐसे निबंध भी लिखे हैं जिनका संबंध मनोविकारों और गृहस्थिक समस्याओं से है। इनमें शास्त्रीय निरूपण कम है, अनुभव और व्यवहार का सहारा अधिक लिया गया है। कुछ चिंतन परक निबंध भी है, जैसे सब मिट्टी हो गया। त्योहारों और पर्वों पर उनके निबंध भावपूर्ण और कल्पना के सौंदर्य से संपन्न बने। होली, लाम, रामलीला, व्यास पूजा, श्री पंचमी आदि शोध और अनुसंधान के क्षेत्र में उनकी खंडन मंडन पूर्ण शैली प्रभावपूर्ण थी।
बेवर का भ्रम इसका अच्छा उदाहरण है। मिश्र जी के बाद आते हैं बाबू श्याम सुंदर दास। बाबू श्याम सुंदर दास के अधिकांश निबंध आलोचनात्मक हैं। उनके विषय प्रायः साहित्यिक और सांस्कृतिक रहे। इनमें विचारों और भावों का प्रवाह निरंतर जारी रहता है। उनके विवेचन में जितना विस्तार मिलता है, उतनी गहराई नहीं। इसके दो कारण हैं। पहला तो यह कि वे लेखक होने के साथ साथ वक्ता भी से थे। श्याम सुंदर दास की भाषा संस्कृत निष्ठ और प्रवाहपूर्ण थी। बोलचाल अथवा उर्दू के शब्दों का व्यवहार उन्होंने कम ही किया है। उनके विचारात्मक निबंधों में व्यास शैली के दर्शन होते हैं, जैसे भारतीय साहित्य की विशेषताएँ निबंध में। उसके बाद सरदार पूरण सिंह तो द्विवेदी युग के ऐसे लेखक हैं जो केवल छह निबंधों के बल पर श्रेष्ठ निबंधकार माने गए। उनके निबंध नैतिक और सामाजिक विषयों से संबद्ध है। उनके निबंधों में प्रचलित प्रणाली से भिन्न जो पद्धति विचारों की व्यंजना के लिए अपनाई गई, वह सर्वथा मौलिक और रूपात्मक विकास की दृष्टि से बड़ी महत्वपूर्ण है। ललित निबंध की जो धारणा आज प्रचलित है, उसका प्रत्यक्ष रूप इनके तीन निबंधों, आचरण की सभ्यता, मजदूरी और प्रेम तथा सच्ची वीरता में मिल जाती है। शेष तीन निबंध है, कन्यादान, पवित्रता, अमेरिका का मस्त जोगी वोल्ट हिपमैन। ये निबंध हिंदी भाषा की स्थायी एवं मूल्यवान निधि है। इनमें व्यक्तित्व की महज अनुभूति और शैलीगत लालित्य मिलता है। इनके निबंधों को पढ़ने से व्याख्यान का सा आभास होता है। दूसरा कारण यह है कि वे हिंदी भाषा और साहित्य के अभावों को दूर करना चाहते थे, इसलिए एक ही विषय के गहन विवेचन के बजाय अनेक विषयों पर व्यापक विचार कर लेना वे अधिक उपयोगी समझते थे। सरदार पूरण सिंह की भाषा संकेत संपन्न और भाव व्यंजक है। शब्द विन्यास और वाक्य संगठन निबंध के लालित्य को बढ़ाते हैं। सरदार पूरण सिंह के बाद देखें तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी इतिहास, संस्कृति, साहित्य और भाषा के प्रकांड पंडित थे। उन्होंने इन्हीं विषयों पर खोजपूर्ण, गवेषण गवेषणापूर्ण और गंभीर निबंध लिखे। उनके निबंधों में गंभीरता के साथ सरल व्यंग्य विनोद, पांडित्य के साथ बौद्धिक सरसता और प्राचीनता के साथ नवीनता का अद्भुत साम, अद्भुत सामंजस्य दिखाई देता है। कछुआ धर्म, विचार प्रधान और मोरेस माही कुठा भाव प्रधान में आग्रह, सामयिकता और तात्कालिक कर्तव्य का ही है।
गुलेरी के निबंध उनके व्यक्तित्व की सजीवता से ओतप्रोत है। उनकी भाषा अधिकतर चलते हुए शब्दों से बनी है। केवल प्रसंगवश पारिभाषिक शब्दों को, शब्दों का प्रयोग किया गया है। किसी विशेष प्रकार के शब्द समूह पर उनका आग्रह नहीं था। वे छोटे छोटे वाक्य लिखते थे, लेकिन उन्हें भावपूर्ण बना देते हैं। गुलेरी जी के बाद आते हैं पद्म सिंह शर्मा। इनके निबंध आलोचनात्मक थे। निबंध मूल्य मुख्यतः साहित्यिक विषयों अथवा व्यक्तियों पर लिखे गए हैं। इनके निबंधों के संग्रह पद्म पराग और पद्म मंजरी नाम से प्रकाशित हुए। किसी सामान्य विषय को लेकर चिंतन तथा कल्पना के सहारे उनमें ज्ञान जान डाल देना उनके लिए आसान था। शर्मा जी की भाषा में प्रचलित बोली के मुहावरे, शब्द तथा उर्दू फारसी और अंग्रेजी के शब्दों का खुलकर प्रयोग किया गया है। वे अवसर के अनुकूल छोटे छोटे वाक्यों में सफाई के साथ अपनी बात कह जाते हैं। विचारों में उलझन और दुरूहता नहीं दिखती। उन्होंने ऐसी भाषा का विकास किया जो आलोचना अथवा निबंध को भी कहानी तथा उपन्यास की तरह सरस बना सके। तो ये थे शुक्ल पूर्व युग में भारतेंदु युग और द्विवेदी युग के निबंध और निबंधकार। अब हम बात करेंगे शुक्ल युग की, जिसका समय सन 1920 से 1940 का है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध क्षेत्र में पदार्पण करने से निबंध साहित्य में एक नया जीवन आया। द्विवेदी युग में विशेष विषय विस्तार और गद्य भाषा का परिष्कार तो पर्याप्त हुआ, किंतु उस काल में उतने विश्लेषण बुद्धि से काम लेने और गहराई में जाने की प्रवृत्ति न उत्पन्न हो सकी। इस युग में गद्य की भाषा में सृजनात्मक प्रयोग का कार्य आरंभ हुआ। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने गद्य भाषा को निखारने और जटिल से जटिल विषय विचार और भाव को सफलतापूर्वक प्रस्तुत करने का उल्लेखनीय कार्य किया। यह वह दौर था जब कथा साहित्य के क्षेत्र में प्रेमचंद और काव्य के क्षेत्र में छायावादी कवि सक्रिय थे। इनका स्पष्ट प्रभाव निबंध लेखन पर पड़ा। स्वयं छायावादी कवियों और प्रेमचंद ने विभिन्न विषयों पर निबंध लिखे। छायावादी कवियों की गद्य भाषा में सरसता, भाव प्रवणता, कल्पनाशीलता आदि गुण दिखाई देते हैं, जो गद्य लेखन में स्पष्टता, तार्किकता, सरलता और सहजता के गुण हैं। इस युग की गद्य भाषा पर इन दोनों तरह के लेखन का प्रभाव पड़ा।
इस युग के निबंधकारों में देशभक्ति और राष्ट्र प्रेम की भावनाओं के साथ व्यापक मानवीय दृष्टिकोण भी रहा है। शुक्ल युग की, शुक्ल युग में रचना विन्यास की दृष्टि से एक अन्य बात भी ध्यान देने योग्य है। निबंध को जिस प्रकार उपयोगी विषय पर लिखे गए लेखों से अलग किया गया, उसी प्रकार रेखा चित्र संस्मरण, जीवनी, यात्रा आदि अन्य साहित्य विधाओं से भी अलग किया गया। इससे स्पष्ट हो जाता है कि द्विवेदी युग की अपेक्षा इस युग संरचनात्मक दृष्टि से निबंध के स्पष्ट लक्ष्य निर्मित हुए और लेखकों तथा आलोचकों के बीच इस विषय की सही धारणा विकसित हुई। शुक्ल युग के निबंधकारों में रामचंद्र शुक्ल, गुलाब राय, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, निराला, महादेवी वर्मा, नंद दुलारे वाजपेयी, शांतिप्रिय द्विवेदी, प्रेमचंद, राहुल सांकृत्यायन, रामनाथ सुमन, माखनलाल चतुर्वेदी आदि प्रमुख हैं। इसमें सबसे पहले बात करते हैं हम आचार्य रामचंद्र शुक्ल की। तो शुक्ल जी इस युग के प्रतिनिधि निबंधकार हैं। शुक्ल जी ने विभिन्न विषयों पर निबंध लिखे, जो चिंतामणि के तीन भागों में संकलित हैं। उनकी प्रवृत्ति गंभीर विवेचन और तीखे व्यंग्य की रही है। यही कारण है कि निबंधों में उनका चिंतक और मानवतावादी रूप उभरा है। उन्होंने भय, क्रोध, श्रद्धा और भक्ति, तृणा, करुणा और ग्लानि, लोभ और प्रीति, ईर्ष्या, उत्साह आदि विभिन्न मनोभावों पर दस निबंध लिखे, जिनमें उन्होंने इन मनोभावों के सामाजिक पक्ष का विश्लेषण किया। शुक्ल जी ने साहित्य के गंभीर पक्षों पर भी <clears throat> लिखा। ऐसे निबंध में गंभीर चिंतन, सैद्धांतिक विवेचना और तर्कपूर्ण व्याख्यान तो मिलते ही है, भावुक हृदय के दर्शन भी होते हैं। जैसे कविता क्या है, साधारीकरण, वैचित्रवाद, रसात्मक बोध के विविध रूप, काव्य में लोकमंगल की साधनावस्था। शुक्ल जी हिंदी भाषा के को अपनी प्रवृत्ति के बेजोड़ पारखी थे। शब्द और अर्थ के पारस्परिक संबंध को वे अच्छी तरह से समझते थे। शुक्ल जी ने विचारों के संप्रेषण के लिए संस्कृत, फारसी, उर्दू और बोलचाल की शब्दावली अपनाई है। उन्होंने लोकोक्तियों, मुहावरों तथा लक्षणाओं के नूतन एवं बहुविध प्रयोगों द्वारा एक और हिंदी गद्य को व्यंजक बनाया और दूसरी ओर चित्र प्रधान चित्र विधान में सहायता देने वाली समर्थ भाषा का निर्माण किया।
शुक्ल जी ने विषय, भाषा और शैली सभी दृष्टियों से हिंदी निबंधों को उत्कृष्ट बनाया। शुक्ल जी के बात करें दूसरे निबंधकार की तो वो है बाबू गुलाब राय। उनका निबंध साहित्य इस युग में इसलिए उल्लेखनीय है कि वह मुख्यतः आत्मपरक और व्यंग्यमूलक होने के साथ साथ लेखक के पांडित्य और जीवन दर्शन की छवि भी प्रस्तुत करते हैं। उनके निबंधों में गंभीर चिंतन तो मिलता ही है, आत्मीयतापूर्ण व्यंग्य विनोद भी उनमें देखा जा सकता है। इसके प्रमाण स्वरूप उनके दो निबंध संग्रह सामने रखे जा सकते हैं, फिर निराशा क्यों और मेरी असफलताएँ। पहले संग्रह में विचार और तत्व चिंतन की प्रधानता है। सामाजिक दायित्व और राष्ट्रीय एवं वैयक्तिक आचारमूलक प्रश्न उठाए गए हैं। अंतर्वृत्तियों की मनोवैज्ञानिक छानबीन है। उधर दूसरे संग्रह में हास्य, रससिक्त, आत्मपरक और व्यंग्य विनोद से निबंधों को लालित्यपूर्ण बनाया गया है। गुलाब राय जी की भाषा में प्रचलित शब्दों का प्रयोग किया गया है। संस्कृत, उर्दू, देशज, अंग्रेजी शब्द सहज रूप से ग्रहण किए गए हैं। लोकोक्तियों और मुहावरों का भी धारावाहिक प्रयोग किया गया है। गुलाब राय जी के बाद आते हैं माखनलाल चतुर्वेदी। चतुर्वेदी जी तन, मन और प्राण से पूर्णतः राष्ट्रीय थे। उनकी रचनाओं में अनुभूति प्रवणता आवश्यक है, किंतु विषय के वस्तुगत विवेचन की अपेक्षा नहीं हुई है। वे तथ्यों, घटनाओं और वस्तु रूपों के प्रति पाठकों में रागात्मक चेतना जगाकर उन्हें कर्म की ओर अग्रसर करना चाहते थे। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए उन्होंने भाव का आश्रय लिया और ज्ञान को उसकी छाया में विकसित किया। राग तत्व की प्रधानता के कारण उनका गद्य लयात्मक, लालित्यपूर्ण और प्रवाहयुक्त बन बन गया है। साहित्य देवता संग्रह में रसपूर्ण आत्माभिव्यंजक निबंध है। चतुर्वेदी जी ने अप्रस्तुत योजना आनी यानी कि प्रतीकात्मक का आश्रय लेकर भाषा को बिंब विधायिका बना दिया है। उसकी गद्य शैली भावावेग से विचारों को प्रस्तुत करती है। अतः वाक्य विन्यास भी कहीं बहुत लंबा, कहीं मध्यम आकार का तथा कहीं अत्यंत छोटा हो जाता है। उनकी भाषा में तत्सम, तद्भव शब्दों के अतिरिक्त फारसी, उर्दू और अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग भी किया गया है। चतुर्वेदी जी के बाद आते हैं राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन बहुभाषाविद, पर्यटक, साहित्यकार, अन्वेषक और पुरातत्ववेदा थे। उनके पुरातत्व विषयक निबंध पुरातत्व निबंधावली में प्रकाशित है। साहित्य निबंधावली में भाषा और साहित्य विषयक निबंध संकलित है। उनके यात्रा विवरणों को उत्कृष्ट निबंधों की कोटि में रखा जा सकता है। राहुल जी विषय के जानकार और ज्ञानी थे। इस कारण वे अपने निबंधों में नए तथ्यों का समावेश करते थे। राहुल जी ने अपने निबंधों में तत्कालीन विषयों को ग्रहण किया। मातृभाषाओं का प्रश्न, प्रगतिशील लेखक, हमारा साहित्य, भोजपुरी आदि निबंध बहुचर्चित समस्याओं को छेड़ते हैं। उनमें निबंधकार की अपनी तर्क पद्धति और चिंतन प्रक्रिया दिखाई देती है। वर्णनात्मक निबंधों में सहज, स्वाभाविक प्रवाह निखर कर सामने आ गया है। अपनी समृद्ध भाषा में मानव जीवन और प्रकृति के अनेक पदार्थों जैसे गली, चौराहा, सड़क भीड़, शोरगुल, वीराना, लता कुंज उद्यान, जंगल सागर, सरिता, पर्वत, मरुभूमि, टोकरी आदि का रसात्मक चित्रण किया है। राहुल जी का गद्य लोकोन्मुखी था। जनता की जबान पर चलने वाले शब्द उन्हें प्रिय थे। अंग्रेजी के परिवर्तित और प्रचलित शब्दों का व्यवहार भी खुलकर करते थे। राहुल जी के बाद हम बात करें तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। तो निराला जी महाकवि के रूप में तो विख्यात है, किंतु गद्य के क्षेत्र में भी उनका योगदान कुछ कम महत्वपूर्ण नहीं है। उन्होंने अनेक प्रभावशाली निबंध लिखे जो प्रबंध पद्म, प्रबंध प्रतिमा, चयन आदि निबंध संग्रहों में संकलित है। ये निबंध मुख्यतः काव्य साहित्य और हिंदी भाषा की अपनी समस्याओं से संबंध है। निराला जी के निबंधों में ध्यान आकर्षित करने वाली सबसे महत्वपूर्ण बात है उनका अक्कड़ व्यक्तित्व, जो किसी परिस्थिति में समझौते के लिए लाचार नहीं होता। उनके निबंधों में आत्माभिव्यक्ति के दर्शन होते हैं। एक विलक्षण बात यह है कि उनके निबंध भावुकता और कल्पना से दूर है। उनकी गद्य शैली यथार्थवादी है। वे अपने अनुभवों को सामान्य किंतु चुस्त भाषा में बिना किसी लाग लपेट के कह देते हैं। पद्य की तरह गद्य में भी वे वितरण, तथ्य, कथन या अर्थ निरूपण से संतुष्ट नहीं होते, वरन अप्रस्तुत विधान के आश्रय से उसे चित्रित कर देते हैं। उनकी भाषा छोटे छोटे वाक्यों से बनी है। उनके शब्द लोकोक्तियाँ, मुहावरे ग्रामीण परिवेश से लिए गए हैं। इस तरह जनभाषा का प्रयोग उन्होंने किया है। तो विद्यार्थी मित्रों, आज हमने इकाई उनतीस निबंध एवं अन्य गद्य विधाएँ में हिंदी निबंध के विकास में भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल पूर्व युग में आते हैं और शुक्ल युग के निबंध और निबंधकार के बारे में जाना। अगले वीडियो में हम तो विद्यार्थी मित्रों, आज हमने इकाई उनतीस निबंध एवं अन्य गद्य विधाओं में हिंदी निबंध के विकास में भारतेंदु युग, द्विवेदी युग जो शुक्ल पूर्व युग में आते हैं और शुक्ल युग के निबंध और निबंधकार के बारे में जाना। अगले वीडियो में हम शुक्लोत्तर युग के निबंधकार और निबंध के बारे में जानेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।